यह पक्की बात है एक पल एक एक चण आपका भगवान क्या लिखा जा रहा है क्योंकि इसी लिए पता नहीं एक वार भी लिया हुआ भगवान का नाम और हमारा बेड़ा पार कर दिया है यह पहला जो है एकपद्या लिखे एक और उसने क्या क्या एक माहत्मा जी आए तो महात्मा जी यह अब भगवान क्रते थे कुरान करती है वही महाराजी रुप गे वही है वो तो सोय रहो पाम पजारेगी वो भजन कभी करता नहीं था जैसे सोया सो उसकी घराटे की मसीन चालू हाँ अब महाराजी के भजन में हुआ बिगन तो महाराजी ने क्या किया चीमटा उठाया और दो ती हाँ उसको लगी कुछ संस वो संद सो क्रोध में आकर महातमा जी से लड़ने लगा महाराजी थोड़ा ठीक ठाग थे खवे तो महाराजी ने पकड़ा और नीच गुवा के जो ही पटका तो एक दम से एक अई बार निकली हायराम में तो मरे गए तो मरी और जैसे ही मरे तो कोंचे भगवान के धाम और धर्मराजी ने का भई फाइल कोलो इनकी और देखो इनोंने कितना वजन किया क्या किया अपने जीवन में तो जैसे ही फाइल कोली महाराज बहुत बड़ो पापी है हां जिंदगी में कमऊ नाम लो ही ना है भगवान को क्या बोले हां बोले जाओ ले जाओ इसे नरग में जाल दो पर वो भी बहुत बज्जुर रहे हां सामने खड़ो एगो छाती तान बुले आजे थोड़े एग वार फिर चेक करो करो एजा तो हो ही नहीं सकता कि हमने भगवान का वजन ना किया हो सो जैसे दुवारा फाइल चेक करी तो एक बार जब मरे तब हाइराम में तो म अगर आप यही कहते हो कम से कम एक बार तो लिया ना तो उसका जो फल बनो हो है पहले देख में अब धर्मराज चकर में पड़े गए धर्मराज ने कहीं एक वार नाम लो जाकू फल अब का देजा धर्मराज जी ने का चलो ब्रह्मा जी के पास चल लाए अब उसको और तो अब भगवान की तो अब भगवान लेकर चले उसने का सोना हम जिंदगी में पैदल नाए चले कब हो सौकिं रहे पड़ना हुआ तो साइकिल यह इसलिए हमें पालकी बेठार गिले चले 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 बहिया अब धर्मराज जी लगे और पालकी में उसको उलादा पालकी म देखे और जेसी भगवान सामने जब पहुंचे तो बर्मा जी ने देखा अरे धर्मराजी आ रहे हैं तो खड़े हो गया असे से आई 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 श्वागत है महराज बड़े दिनवाद आना हुआ बहले महराज काय को सवागत कर रहे हैं काय बोले बहुत बड़ो पापी को और भगवान का नाम लिया है और कह रहा है कि इसका फल जो हुआ वह हमें पहले तो पहले नरकम महाराज तुम को युपाई हो तो बताओ ब्रमा जी बोले जाको पाओ तो मुंगना जानता है अब दोनों लोग एक तरह ब्रमा घी एक तरह लगे धर्मराज और पालकी में लेखे Jims जा रहे जे अब बोले कहां चुलेंगे भाई आव तो चलेंगे बॉले नात के पास सो जैसे ही बोले नात ने आता हुए देखा धरमराज बरमा जी और पालकी में सोने सोची कोई बहुत बड़ा आदमी आ रहा है तो एक दम से खड़े हो गए आई है महराज आई है श्वागत है रे महराज क्या हुआ हुआ हम बहुत परिशान हैं इसमें परिशान कर रखा है महाराज एक बार इसमें भजन किया भगवान का एक बार नाम लिया और हम दोनों ही लोग चक्रने पड़े हो कह रहो हमाँ एक बार जो फल बनों वो पहले देओ फिर हम अनरक में जाएंगा महाराज तो महीं कोई उपाई बता बोले नात कहने लगे इसका उपाई तो हमारे पास भी नहीं है क्या वाँ अब बोले अब चलो भगवान के पास अब भाहिया दोनों लोग आगे पीछे लगे पालखी में और एक लोग से चतरी लगवाई लाई बोले तुम चतरी तान के जालो काई दूप लग रही है तो जैसे भगवान विष्ण के सामने पहुंचे उन्हों ने देखा और उसमझे के पहले बोले जब एरान है आज का बात है महाराज पूछो मत रहामां रहामां भगवान बोले देखो तो हालत बिगारदी इस लेसे हां ऐसा दुस्ट पलने पड़ा है एक बार इसने जिंदगी में नाम लिया रहा इसका फल दो बगवान बोले उतारा पालका तो हाहा हाँ को फोची का बात है भईया महाराज जिन प्रक में डाल दें हमने एक बार नाम लो हम के रहें एक बार को फल दो विन राग तहीया है जैवे भगवान लोले जाउते बड़ो फल कचग और चाहिए तो है कि अरे बर्मा जी आंगे लगे पालकी में और धर्वराज पीछे हो तो बड़ी बिला दें भूमे रहे हैं इससे बड़ा और कोई फल चाहिए बोलगोविंद भगवान की तो है ऐसे ऐसे भज्जर होते भगवान के सामने भी कवार पजन कर दो